आपने नोटिस किया है कि जब भी आप किसी भी वेबसाइट का लिंक आप व्हाट्सएप पर या फिर फेसबुक पर या फिर इंस्टाग्राम पर शेयर करते हो तो आप शेयर तो भले ही एक लिंक करते हो, लेकिन वहाँ पर एक बहुत ही रिच ग्राफ शो हो जाता है, यानी एक बहुत अच्छी सी पिक्चर जिसमें उस वेबसाइट का नाम, उस वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन, साथ ही एक बहुत अच्छी सी पिक्चर भी वहाँ पर आपको दिखती है। तो वो कैसे होता है? वो होता है Open Graph protocol से। तो Open Graph protocol क्या होता है, कैसे हम इसे अपनी वेबसाइट में अप्लाई कर सकते हैं, ये सारी बातें करने वाले हैं हम आज की इस एक video में। तो इसलिए video को एंड तक देखना। तो चलिए फिर video को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So आज बात हम करेंगे Open Graph protocol की। तो Open Graph protocol डेवलप किया है फेसबुक ने या फिर मैं कहूँ मेटा ने। तो मेटा से रिलेटेड जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं, चाहे मैं फेसबुक की बात करूँ, चाहे मैं इंस्टाग्राम की बात करूँ या मैं व्हाट्सएप की बात करूँ, सब पर ये चीज अप्लाई होगी। अब ये होता क्या है, इसके लिए एक एग्जाम्पल मैं आपको शो कर देती हूँ। जैसे कि ये पिक्चर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, तो यहाँ पर आपको देखिए मैंने एक लिंक जो था W S cube tech dot com का वो मैंने शेयर कर रही हूँ फेसबुक पर, ठीक है। लेकिन फेसबुक पर मैंने सिर्फ लिंक टाइप किया है। अभी आपको जो ये पिक्चर दिख रही है, जो आपको ये लिखा हुआ दिख रहा है W S cube tech dot com picture के नीचे web development course in Jodhpur, Android training in Jodhpur, ये मैंने टाइप नहीं किया है, ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर जनरेट हुआ है। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि मैंने WsCube Tech पर रन किया हुआ है Open Graph protocol, ठीक है। सो आप फेसबुक पर इस तरह से देख सकते हैं। वैसे ही आप एक काम कीजिएगा कि WsCube Tech का लिंक कॉपी कीजिएगा या फिर मैं कहूँ किसी भी अच्छी वेबसाइट का आप लिंक कॉपी कीजिए और व्हाट्सएप पर शेयर कीजिएगा, अपने किसी फ्रेंड फैमिली को शेयर करके देखिएगा, तो आप देखेंगे कि वो आपने भले ही लिंक शेयर किया है लेकिन जब उनके पास वो मैसेज आएगा तो काफी अच्छा इसी शेप में एक इमेज यहाँ पर आ जाएगी, उसके साथ में डिस्क्रिप्शन आ जाएगा और साथ ही काफी अच्छा ये एक Open Graph यहाँ पर दिखेगा हमें। तो ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर हमने रन किया हुआ है Open Graph protocol. तो I hope आपको पता तो चल गया होगा कि Open Graph protocol है क्या। तो बेसिकली एक प्रोग्राम है जो कि हम रन करते हैं अपनी वेबसाइट में, जिससे आपकी वेबसाइट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को, और वो social media platform which is run by Meta या फिर मैं कहूँ फेसबुक ओन्ड जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं, जिसमें हमारे व्हाट्सएप मेन आता है, इंस्टाग्राम मेन आता है, उसके अलावा फेसबुक मेन आता है, इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपकी वेबसाइट की अपीयरेंस काफी अच्छी दिखे, एक रिच स्निपेट की तरह आपकी वेबसाइट दिखे, इसीलिए हम Open Graph protocol लगाते हैं। तो डेफिनेटली देखिए आप भी चाहेंगे कि आपकी वेबसाइट को ज्यादा से ज्यादा लोग अपने सोशल मीडिया पर शेयर करें। हम बोलते हैं ना कई बार कि शेयर दिस साइट या फिर शेयर दिस video, आपने ऐसा यूट्यूब पर भी देखा होगा, यूट्यूब पर भी अब काफी अच्छा Open Graph आता है। तो ऐसा इसीलिए क्योंकि यूट्यूब ने भी वो प्रोटोकॉल लगा रखा होगा अपनी वेबसाइट में, जिससे वो काफी अच्छा दिखता है। जब भी आप व्हाट्सएप पर कोई video शेयर करते हैं तो कितना अच्छा वहां पर एक इमेज बनी आ जाती है जिसमें टाइटल होता है वीडियो का वीडियो का डिस्क्रिप्शन होता है, तो वैसे ही हम अपनी वेबसाइट के लिए करते हैं। तो ऐसा हर वेबसाइट पर नहीं होता, जिस पर ये लगा होगा open graph protocol उसी पर ही ये इस तरह से एक रिच ग्राफ दिखेगा। तो इससे डेफिनेटली हमारा सीटीआर जो है वो अच्छा होता है, क्योंकि हम कई लोगों को बोलते हैं कि हमारी वेबसाइट को शेयर कीजिए, वो लोग शेयर करते भी हैं। लेकिन अगर मान लीजिए फेसबुक पर किसी ने मेरी वेबसाइट का लिंक शेयर किया है और सिर्फ वहां पर W W W S Cube Tech dot com लिखा आ रहा है तो काफी वो अनअपीलिंग सा लगेगा। लेकिन वहीं अगर एक रिच ग्राफ आ रहा है तो डेफिनेटली वो चीज मेरे सीटीआर को सुधारेगी। और ये बात हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि जो गूगल है या फिर मैं कहूँ जो सर्च इंजन हैं वो रैंकिंग डिसाइड करते टाइम ये भी चीज देखते हैं कि different different social media platform से कितना ट्रैफिक आपकी वेबसाइट पर आ रहा है, तो ये भी चीज चेक होती है। तो इसीलिए हम open graph protocol ऐड करते हैं हमारी वेबसाइट में, जिससे कभी भी कोई अगर शेयर करता है हमारी वेबसाइट को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर तो काफी अच्छा उनको एक रिच ग्राफ दिखे। अब चलिए बात कर लेते हैं कि आखिर हम ये अप्लाई करेंगे कैसे। तो open graph protocol अगर आपको लगाना है अपनी वेबसाइट में तो इसके लिए आपको एक कोड जनरेट करना पड़ेगा जो कि आपकी वेबसाइट के हेड सेक्शन में लगेगा। अब उस कोड को देखिए, अगर आप डेवलपर को गाइड करते हैं तो डेफिनेटली वो एक कोड जनरेट कर देंगे, आप उनको गाइड कर सकते हैं, आप उनको बता सकते हैं कि आप क्या चाहते हैं अपनी वेबसाइट में। लेकिन अगर आप एक कोड जनरेट करना चाहते हैं खुद से तो मैं आपको सिंपली आप गूगल पर टाइप कीजिए ओजी जनरेटर, काफी सारे आपको यहाँ पर टूल्स मिल जाएंगे। स्मॉल SEO टूल्स ऐसा टूल है जो मैं हमेशा यूज करती हूँ, रिलायबल है, और यहाँ पर आप बहुत ही मतलब एक दो ही क्लिक्स में आप ये कोड जनरेट कर सकते हैं। अब इसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली मैंने स्मॉल SEO टूल्स का open hyphen graph hyphen generator, ये इसका यूआरएल है, आप इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। ये मैंने ओपन किया, ये करने के बाद में अब यहाँ पर आपको कुछ डिटेल्स फिल करनी है। अब देखिए सबसे पहले क्या-क्या डिटेल्स फिल करनी है इसके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको फिल करना है टाइटल, यानी जो भी आपकी वेबसाइट अगर कोई भी पर्सन आपके किसी भी सोशल मीडिया पर शेयर करता है तो टाइटल क्या होना चाहिए। टाइटल के अलावा फिर ये डिस्क्रिप्शन है कि उस वेबसाइट का क्या डिस्क्रिप्शन दिखना चाहिए। उसी के साथ ही साइट का नाम क्या है, और उसके अलावा साइट का यूआरएल, जैसे मैं WsCube Tech यहाँ पर ओपन करूंगी, और उसके अलावा यहाँ पर जैसे टाइप है तो किस टाइप का आपका बिजनेस है, उसके अलावा नंबर ऑफ इमेजेस, मतलब कितनी इमेजेस आप यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं, तो मैं एक ही इमेज ऐड करूंगी। उसके अलावा इमेज का यूआरएल आ जाएगा। ठीक है जी, चलिए साथ में जनरेट करते हैं। सबसे पहले टाइटल है तो एक काम करती हूँ, just to save the time, मैं WsCube Tech का जो टाइटल हमने लिखा हुआ है ना जनरली जो सब के लिए, वो मैं यहाँ पर पेस्ट कर देती हूँ। ये मैं आपको रिकमेंड भी करूंगी क्योंकि जो हमने टाइटल लिखा है WsCube Tech की मेन होम पेज वेबसाइट के लिए, वो हमने डेफिनेटली कीवर्ड रिसर्च करके लिखा है। तो ऐसे में मैं चाहूंगी कि जो सोशल मीडियाज हैं वहां पर भी ये टाइटल शो करे। ठीक है, तो इसलिए मैं इसका जो टाइटल है ना वो एज इट इज ले लेती हूँ। ठीक है जी, ये मेरा टाइटल है और मैं इसको कॉपी करके और यहाँ पर पुट कर देती हूँ।
ठीक है जी, ये मैंने टाइटल लिख दिया। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि आप इसको थोड़ा सा कम भी कर सकते हो क्योंकि इस टाइटल थोड़ा सा ये लेंदी टाइटल है तो मैं इसको थोड़ा सा कम कर रही हूँ। उसके अलावा डिस्क्रिप्शन है तो डिस्क्रिप्शन की यहाँ पे लिमिट दी हुई है 200 कैरेक्टर्स तक। और देखिए डिस्क्रिप्शन छोटा ही होना चाहिए क्योंकि हम भी नहीं चाहेंगे कि वो हमारा कट हो जाए डिस्क्रिप्शन, इसलिए मैं डिस्क्रिप्शन छोटा ही लिख रही हूँ। तो मैं यहीं से ही हमारा डिस्क्रिप्शन जो है वो ले रही हूँ। जैसे कि मैं ये डिस्क्रिप्शन ले लेती हूँ। ठीक है जी, ये मैंने डिस्क्रिप्शन वहीं से कॉपी कर लिया। आप इसको अलग से भी लिख सकते हैं और अट्रैक्टिव बना सकते हैं, वो आपके ऊपर है। साइट का नेम आ जाएगा तो साइट का नेम क्या है हमारा, WsCube Tech हमारी साइट का नाम है। ठीक है, साइट का नाम पूछा है ना कि आपसे साइट का यूआरएल। ठीक है, यूआरएल के लिए एक दूसरा ऑप्शन है, तो मैं यहाँ पर अपनी साइट का यूआरएल पेस्ट कर रही हूँ। होम पेज का ही आपको करना है। ठीक है, उसके अलावा आर्टिकल जो है मतलब क्या है आपकी, मतलब क्या टाइप का आपका बिजनेस है, तो जैसे मैं यहाँ पर वेबसाइट है ये हमारी, तो मैं वेबसाइट यहाँ पर लिख रही हूँ। अगर आपका लोकल बिजनेस है या कोई भी आप ऐसा शेयर करना चाहते हो तो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। नंबर ऑफ इमेजेस, आप यहाँ पर एक ही मैं इमेज अभी ऐड करूंगी। तो अब देखिए यहाँ पर आपको इमेज का यूआरएल चाहिए, तो एक काम करती हूँ, मैं अपना लोगो ही चाहती हूँ कि लोगो ही मेरा डिस्प्ले हो, तो मेरे जो WsCube Tech का लोगो का जो यूआरएल है ना, मैं एज इट इज वही पेस्ट कर देती हूँ। ठीक है, ये रहा लोगो का यूआरएल जो कि मैंने schema डॉट ओ आर जी में ऐड किया था। ठीक है, वही मैं इमेज का यूआरएल यहाँ पर कर देती हूँ पेस्ट। ठीक है जी, ये कर दिया। अब देखिए आप इधर देखेंगे तो ये जो जैसे जैसे मैं यहाँ पर चेंजेस करती जा रही हूँ, यहाँ पर ये मेरा कोड जो है, रिजल्ट जो है जनरेट होता जा रहा है। ठीक है जी, ये मेरा एक टैग हो गया जिसे मुझे पेस्ट करना है मेरी वेबसाइट के हेड सेक्शन में। अब मैं इसको कर लूंगी कॉपी। ठीक है, कॉपी हमने कर लिया। कॉपी करने के बाद में हम इसको वेबसाइट के हेड सेक्शन में पेस्ट कर देंगे। ठीक है, अब अगर यहाँ पर आपकी वर्डप्रेस वेबसाइट है तो उसके लिए कुछ अलग टूल्स भी हैं जो मैं आपको अभी बता दूंगी कि कैसे आप इसको वर्डप्रेस पर भी, जैसे अभी तो हमने ये कोड जनरेट किया है, लेकिन बिना कोड जनरेट करने भी अगर आप ऐड करना चाहते हो तो वर्डप्रेस की वेबसाइट पर इजीली हो जाएगा, वो मैं आपको अभी इसी वीडियो में बता दूंगी। लेकिन ये वो कोड है जो कि आपको या तो अपने डेवलपर को प्रोवाइड करवाना है और ये आपके ऐड होगा आपकी एचटीएमएल में, आपकी एचटीएमएल के हेडर में। ठीक है, याद रखिएगा आपका जो हेडर है उसमें ऐड होगा जिससे वो हर एक पेज पर लग जाए। ठीक है, तो ये आप उसमें ऐड करवा देंगे, अपनी रिपोर्ट में डाल देंगे कि आपको ये टैग जो है अटैच करवाना है। अब मैं आपको WsCube Tech का ही दिखा देती हूँ, इसका जो सोर्स कोड है यहाँ पर अगर आपको चेक करना है कि हमने क्या यहाँ पर लगा रखा है तो सिंपली आप ओजी यहाँ पर फाइंड करेंगे तो देखिए आपको डेफिनेटली यहाँ पर रिजल्ट्स मिल जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर ये जो ओजी कोड लगा हुआ है ये हमारे हेडर में लगा हुआ है, देखिए यहाँ से हमारा लगा हुआ है इधर, तो आप देख सकते हैं, ये देखिए। ठीक है जी, ये यहाँ तक जो ओजी लिखा हुआ है ना, ये हमारा इधर ये कोड लगा हुआ है। इसी तरीके से आपको अपनी वेबसाइट में लगा देना है, जिससे कि जब भी कोई आपकी वेबसाइट को शेयर करे सोशल मीडिया पर तो काफी अच्छा प्रेजेंटेशन वहां पर दिखे, जैसा कि स्पेशली आप चाहते हैं। ठीक है, एक चीज ध्यान रखिएगा, जो इमेज है ना वो स्क्वायर में ही होनी चाहिए। ठीक है, जो आपकी इमेज है ना वो स्क्वायर साइज ही होनी चाहिए, ठीक है, और अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। तो आप अपने अकॉर्डिंग उसको चेंज कर सकते हो, देख सकते हो, और जैसा आपको ठीक लगे आप चेंज कर सकते हो। अभी जो मैंने आपको एग्जांपल दिखाया है WsCube Tech का, उसमें हमने दिवाली वाले सेल के लिए लगा रखा था, क्योंकि जब भी कोई पर्सन इस लिंक को शेयर करे तो वहां पर वो दिवाली ऑफर वहां पर आ जाए। वो अभी तक चेंज नहीं हुआ है, बट I make sure कि मैं चेंज करवा दूं। तो चलिए अब वर्डप्रेस पर चल लेते हैं और वहां पर देख लेते हैं कि कैसे हम आसानी से वहां पर ये open graph protocol रन कर सकते हैं हमारी वेबसाइट में। अब देखिए ये आ गया हम वर्डप्रेस पर। वर्डप्रेस पर अब आपको कर लेना है योस्ट इंस्टॉल। योस्ट तो बहुत ही अमेजिंग है, काफी सारी चीजें आप योस्ट पर कर सकते हो। तो योस्ट प्लगइन जो है वो आपको इंस्टॉल करके, अब योस्ट में आपको कई सारे यहाँ पर ऑप्शन मिल रहे हैं। इसमें आपको सोशल पर जाना है, क्योंकि अल्टीमेटली हम वेबसाइट क्या सुधार है, सोशल अपीयरेंस, ठीक है। सो सोशल पर आपको जाना है और सोशल पर जैसे ही आप जाएंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए यहाँ पर ये फेसबुक आ जाएगा। अब देखिए फेसबुक के लिए अगर आपने इनेबल कर लिया ना तो डेफिनेटली क्या होगा कि फेसबुक ऑन जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वहां पर ये इनेबल हो जाएगा। तो इसको हमें कर देना है इनेबल्ड। उसके अलावा जो डिफॉल्ट इमेज है वो यहाँ पर आप कर सकते हैं। अगर आप खुद की इमेज कोई लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो मैं मीडिया लाइब्रेरी में से ही सेलेक्ट कर लेती हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं ये परचम क्लासेस वाली जो है इसको मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेती हूँ, लेकिन ट्राई कीजिए वो स्क्वायर ही हो। देखिए अब जैसे ये स्क्वायर नहीं थी तो यहाँ पर क्या हुआ हुआ है कि ये बोल रहे हैं कि डायमेंशन सही नहीं है, तो ये ऑटोमेटिकली आपको बता देगा। तो इसलिए मैं ट्राई करती हूँ एक स्क्वायर इमेज को ही सेलेक्ट करने का, नहीं तो आप अपलोड भी कर सकते हैं कोई फाइल। तो देखिए जैसे मैं ये वाली सेलेक्ट कर लेती हूँ, ये भी स्क्वायर नहीं है। तो देखिए जैसे ये वाली इमेज मैं आपको सिर्फ बताने के लिए शेयर कर देती हूँ। तो अब जब Open Graph यहाँ पे शेयर होगा तो ये शेयर होगा, ठीक है जी। उसके अलावा जो भी आपने टाइटल डिस्क्रिप्शन अपनी वेबसाइट के लिए लिख रखा है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा, सिर्फ आपको उसको इनेबल कर देना है, ठीक है। एंड यहाँ पर एक चीज बोली गई है कि अगर मान लीजिए किसी ने फेसबुक पर शेयर किया, ठीक है, फेसबुक पर उसने सिर्फ लिंक शेयर किया है ना, तो ये इमेज दिखेगी। अगर मान लीजिए किसी ने फेसबुक पर लिंक शेयर किया लेकिन उसके साथ में कोई और इमेज लगाई है तो आपकी ये इमेज शो नहीं होगी। ये तो कॉमन अंडरस्टैंडिंग है, क्योंकि दो इमेज शो होते हुए अच्छी नहीं लगेंगी एक ही पोस्ट में, ठीक है जी। और इसको आपको कर देना है सेव चेंजेस, और ये आपकी वेबसाइट में open graph protocol रन हो गया है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप था जो कि आपको अपनी वेबसाइट में ज़रूर इनेबल करना चाहिए, क्योंकि हम अल्टीमेटली हम क्या कर रहे हैं, अपनी वेबसाइट की जो अपीयरेंस है, चाहे वो सर्च इंजन पर अपीयरेंस हो, चाहे मैं बात करूं सोशल मीडिया पर, तो उसकी अपीयरेंस सुधरे। तो ये एक पार्ट था जिससे आप अपनी वेबसाइट की सोशल मीडिया पर अपीयरेंस सुधार सकते हैं। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि Open Graph protocol क्या होता है, कैसे हम उसे जनरेट करते हैं। एंड बस इसी तरह से मेहनत करते रहो, कुछ ना कुछ सीखते रहो। And don't forget to subscribe WsCube Tech channel. And video से कुछ भी सीखा हो एक परसेंट भी तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। साथ ही कोई क्वेरी हो, क्वेश्चन हो, प्रॉब्लम आ रही हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो। Thank you so much.